तो दोस्तों स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Sarkari Tech पर। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे vinoba bhave university hazaribagh द्वारा एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए दोस्तों आपको नोटिस में दिखाते हैं और आपको बताते हैं कि नोटिस में क्या दिया गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है vinoba bhave university hazaribagh का ऑफिशियल नोटिफिकेशन और इसमें देखिए डेट दिया हुआ है चौदह दस दो हज़ार इक्कीस को ये पब्लिश हुई है। वहीं रेफरेंस नंबर इधर दिया हुआ है और यहाँ लिखा है नोटिस फॉर कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस। तो दोस्तों फिर यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, for the student whose have paid their admission fee after first and second merit list admission but due to some of reason uh, failed to get college roll number after the verification of certificate. तो दोस्तों ये नोटिस उन विद्यार्थियों के लिए है जो एडमिशन के लिए फी पेड कर चुके हैं फर्स्ट और सेकंड meritlist में। यदि आपका नाम फर्स्ट और सेकंड meritlist में आ गया था और आप अपना पेड कर दिए थे अमाउंट, जैसे सत्रह सौ या कुछ लग जाता है दो हज़ार के करीब, तो वो अमाउंट यदि आप पेड कर दिए थे but due to some of reason, किसी कारणवश failed to get college roll number, किसी कारणवश आपका जो है कॉलेज रोल नंबर नहीं मिल पाया है after the verification of certificate. यदि आपका फर्स्ट और सेकंड meritlist में नाम आ गया था और आप एडमिशन करा दिए थे लेकिन किसी कारणवश आपका रोल नंबर नहीं मिल पाया है Certificate verification के बाद, तो ये नोटिस आप पूरा देखें। तो दोस्तों फिर आगे लिखा है, यहाँ पे देख सकते हैं, such of a student honourable vice chancellor has decided that after the end of the admission and verification of certificate of the second merit list students. तो दोस्तों इसमें लिखा गया है कि वाइस चांसलर जो द्वारा डिसाइड किया गया है कि जो उन लोगों का नाम नहीं आया, मतलब रोल नंबर नहीं मिल पाया है, उनके लिए सेकंड meritlist और फर्स्ट meritlist में, तो इसमें लिखा if seat remains vacant certificate verification of such student may be also considered. यदि आप वेरिफिकेशन करने के बाद आपका रोल नंबर नहीं आया है तो दोस्तों आपको और एक मौका दिया जा रहा है। लिखा है if seat remains vacant, यदि सीट खाली रहा तो आपको और एक मौका दिया जाएगा। वहीं दोस्तों देखिए आगे लिखा है admission in charge of all the colleges are therefore requested to kindly manage the verification of such student. तो दोस्तों स्टूडेंट इंचार्ज इंचार्ज जो होते हैं कॉलेज के द्वारा, उनके द्वारा रिक्वेस्ट किया गया है कि वेरिफिकेशन हो गया है ऐसे विद्यार्थियों का, क्या किया जाए। तो उनके लिए जो मैंने बताया कि जो है आपका और एक मौका दिया जाएगा आपको, तो आप उस मौके को गवाइए मत। उसमें डेट दिया हुआ है, date for the verification certificate. यदि आपका छूट गया है तो आप 18 से 22 तारीख तक फिर से सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन करा सकते हैं और, और अपना रोल नंबर ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे फिर नोट्स में देखते हैं क्या दिया हुआ है। This is the last chance for the verification of certificate for the student admitted through the first and second merit list. तो दोस्तों बता दें इसमें लिखा गया है कि ये आपका आखिरी मौका दिया जा रहा है वेरिफिकेशन करने का सर्टिफिकेट। तो आप यदि फर्स्ट सेकंड meritlist में आपका नाम आ गया है और आप वेरिफिकेशन नहीं करा पाए हैं तो आपको और एक मौका दिया जा रहा है, वो है 18 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक आपका जो है सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन का डेट निकाला गया है दोस्तों। तो आप नहीं कराए हैं तो 18 से 22 तक करवा सकते हैं। फिर यहाँ देखते हैं कोई प्रॉब्लम होने से यहाँ पे दिया है for any problem feel free to contact, ये कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है चांसलर का। और यहाँ देखिए Ajay Kumar Sharma, nodal officer chancellor portal, vinoba bhave university hazaribagh. तो दोस्तों ये नोटिस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। यदि आपने का छूट गया है वेरिफिकेशन कराने तो आप करवा सकते हैं, आपको और एक चांस दिया जा रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।